मेरे पती का जबरन साधी करवाते हैं, अजबन जब साथ नहीं दे रहे तो कोई आउर भी मेरे साथ देने वाला नहीं है, मेरा कोई कुछ नहीं बिकार पाएगा, हम पांच लाख रुपया फेक देंगे, जो होगा देखा जाएगा, मेरे जो पती के बरे भाई है, सूरज कु ये दोनों अपने ही ग्रीज इलाम है, पतना ATS में पदस्थापित है, उभी साथ साल से, इन लीगल तरीके से, अभी तो तुमारे पती का दुश्रा शादी करवाएं, उसके बाद तुमारा तुमको भी साइट करते हैं, फिर एक पतनी आज रोट पे भटक रही है, आपने सुना होगा, बहुत चर्चित चहरा, जिसका नाम काजल, बहुत सारे यूट्यूबर ने इनका साथ दिया, और सिफाही पती, रंगीला पती, धरंजय, जो की अपनी पतनी के साथ साधी करने के कुछ दिन के बाद दूसरी साधी कर लेता है, वो भी क्या, तो साधी सुधा म महला से, और कौन करवाता है ये साधी, ये मैं नहीं कह रही हूँ, इनके दो भाई, जो ATS में कारेरत है, वो भी इनलीगल तरीके से, आए इनकी आप बेती जाने, इनको न्याय मिली या नहीं मिली, इसके पीछे का वज़ा, कौन है वो, जो ATS का सिफाही, जो इसके जान के पीछे परा है, काजल के जान के पीछे परा है, और बार बार इसको धमकी दे रहा है, किसके बूते धमकी दे रहा है, और साथ साल से, एक ही, अपने ही डिपार्टमेंट पे, अपने ही अस्थान पे, कारेरत है, गिरे जिला में कारेरत है, नाम काजल बताएगी, काजल क्या हुआ था आपके साथ मेरे पती के बड़े भाई है सूरज कुमार एवं संतोस कुमार ये दोनों मिलकर मुझे जान से माड़ने का पढ़ियास कर रहे है कई वर पर अपको नियाई मिली है नहीं ये इन दोनों का नाम हटा दिया गया है केस से किनका नाम हटा दिया गया है मेरे पती के बड़े भाई सूरज कुमार और संतोस कुमार दोनों का नाम हटा दिया गया है ये सूरज कुमार और संतोस कुमार आपके पती की शादी करवा देते हैं और जिससे शादी करवाते हैं उनकी उस महिला की भी पहले वो सादी सुदा है वो जो इस नया सिना है वो पहले भी शादी की थी एक लर्गा से उसके साथ तीन साल रहती है तीन साल रहने के बाद जब उस लर्किया की मा बहन डेट कर जाती है कर जाते हैं तो वो लड़की उसको छोड़ कर उसके पैसा उसा नहीं रहता है तब मेरे पती का हाथ पकड़ती है और उससे साधी सुदह जानती है कि पहला साधी किया है आपके भैसूर आपने का कि आपके दोनों भैसूर भी सामिल है हाँ मेरे पती के बरे भाई सूरज कुमारा संतोष कुमार दोनों मिलकर मेरे पती का जबरन साधी करवाते हैं उस लड़की के आत में काई कि वो लड़की सही नहीं है ये लोग पैसा के कारण ऐसा कर रहे हैं पास जो आपके भैसूर है उनका बहुत सारा कॉल रिकॉर्डिंग वगरा वगरा है आपके पास हाँ मेरे पती के बरे भाई जो है जो मेरे भैसूर है उनका रिकॉर्डिंग वगरा है पहले एक बार मारपीट मेरे साथ किया गया था मेरे ब्रेन में चोट भी आया था उसका म उन्होंने माफी माँगी, चार महिना के लिए मुझे घर पे बुलाया, फिर उसके बाद चार महिना बाद जा कर वो उन्ट सब को ही मिलकर मेरपती का जबरन साधी करवा दिया, एक साधी सुधा महिला से जबरन तो साधी हो नहीं सकती, कहीं न कहीं आपके भैसूर ने कुछ पैसे लिए होंगे हाँ वो दहेज के लिए हम लोग से भी दहेज ले लिए थे साइद वूस लड़की से भी दहेज ले कर दूशा शादी करवा हैं ये दोनों मिलकर दोनों भाई अच्छे ये बताईए कि आप कह रही हैं कि आपके जो भैसूर है अपने ही जीला में कारेरत ह पदस्थापित हैं इसका मतलब क्या है ये मेरे जो पती के बरे भाई ये सूरज कुमाड और संतोस कुमाड ये दोनों अपने ही ग्रीज इलाम है पटना ATS में पदस्थापित है उभी साथ साल से इन लीगल तरीके से इस पी साहब को इसकी जानकारी नहीं है एस पी वो लो अभी तो तुम्हारे पती का दुश्रे शादी करवाएं उसके बाद तुम्हारा तुमको भी साइट कर देंगे तुमको भी हटा देंगे साइट कर देंगे लगातार घर से निकालने का कई बार पढ़ियास भी किया है हाँ टोचर करवाते हैं आपके सर में भी वार किया थ इसका medical report भी है, मेरे सर में पीछे में चोट लगा था, मेरे पती के बरे भाई सूरज कुमार, और अभी भी आपका पीछा करते हैं, हाँ अभी भी पीछा करवाते हैं, दोनों भाई मिलकर सूरज कुमार और संतोस कुमार, अभी भी हम मतलब अकेले चलते हैं, मेरे साथ कोई भी नहीं है, मेरे हस्बंड जब साथ नहीं दे रहे तो कोई आड भी मेरे साथ देने वाला नहीं है, तो हम कहीं भी जाते हैं, कोट वेगरा सब कुछ अकेले ही करते हैं, एक बेसाहारा लड़की, छल से उसे अपने घर बुलाया जाता है, क्योंकि उस वक्त लगता है कि ब पाच मेहने तक बहुत सेवा की, उसके बाद फिर एक सरियंत रचा गया और वो सरियंत का नतीजा ये हुआ, कि आपके भैसूर ने किसी और से साधी करवा दी। दुश्री लड़की साधी सुदा लड़की से साधी करवा दिया गया उनका और इनकी बहन भी सामिले लोग मिलकर जाकर अमिनषit के लिए भी नहीं पूछता है को आपको नाई नाई, कोई भी कुछ भी मुझे नहीं देता है अबारा सिपाही, धननजय, इतनी खुबसूरत लड़की, साइद साल भर भर भी शादी को नहीं हुए होंगे, और साल भर में ही इसने अपने भाई के कहने पर दूसरी सादी कर ली, कि सबसे दर्द भरा पल कैसे काट रही हैं आप। अकेले हम रहते हैं, तो हम ऐसे तो कोट दोड़ते हैं काम के लिए, जो आपके लिए हैं, बहुत तकलिफ होती होगे, रात में हम अकेले होते हैं, लगकी हो करके, हाँ, बहुत कुछ सरवाइब करना एक लगकी को अकेले, समाज जो है, वो क्या सोचता है आपके बारे में, आ सिर्फ आह निकलती है कोई आपका साथ दे रहा है नहीं कोई सिर्फ बोलता है अरे इसके साथ तो बहुत बुरा हो गया अरे ये तो इतना कुछ की लेकिन इसका पती नहीं आया इस टाइप से टॉन आते हैं लेकिन कोई भी सपोर्ट करने वाला नहीं पती अभी भागे हुए है, भगोरा हो गए है, रंगीला किसम का पती मिला आपको हाँ मेरे पती अभी भागे वफरार है और उनको अभी तक समझ में नहीं आ रहा है पैसे की चाहत इतनी होती है कि अपनी पतिनियों को भी लोग दरकिनार कर देते हैं और उसमें कहीं न कहीं घर बहुत माइने रखता है और ये जो दो सक्स हैं आपके जीवन में जिनका नाम भैसूर सब्दों से लिया जाता एक इजट सब्द है ये समाज के लिए आज वो कहीं न कहीं आपके जान के पीछे परे हुए हैं इसके पीछे का जो भी रीजन हो कहीं न कहीं आपको लगता है कि वो अपनी गिरी जिला में जिस तरीके अस्थापित है वो कानून के नजर में गैर कानूनी है हाँ ये बिल्कुल गैर कानूनी है मेरे पत्ति के जो बरे भाई है सूरज कुमार संतोष कुमार गैर कानूनी तरीके से साथ साल से एक ही जिला में और एक ही जिला क्या वो अपने घर में यहां के निवासी भी है वो अस्थाई निवासी है पर्वनेंट यहीं पड़ वो पट साहिब का धोस दिखाते हैं यह बात है कि वो हमेशा मतलब मुझे जब मेरे पते हस्बन जो दुशा शादी करवा लिया तो घर से निकान ले घरी सबको यही बोला कि जाई यह क्या कर लिजेगा कुछ नहीं हो पाएगा आपका आप ऐसी सबको आर्पीट पीछे बोला जा रह गरीब मजबूर लड़की बेसहारा लड़की और जहां दो दो सिपाही और साथ साल से गिरी जिला में पदस्थापित हैं तो सोचिए इनके पीछे किसका हाथ होगा जबकि ये गैर कानूनी है कि आप जिस जिला के हैं अस्थाणिये हैं उस जिला में आप पदस्थापित या नौकरी नहीं कर सकते लेकिन इनके ऊपर किसकी किरपा है क्या माननिये एसपे साहब को इस बात की जानकारी है या फिर वो ये कहते हैं कि मुझे तो पता ही नहीं ये बात तो नहीं जानते कि एसपी साहब को जिनकारी है कि नहीं है लेकिन ये लोग कहते हैं कि हम लोग को एसपी साहब का हम लोग पर हाथ है आप कुछ नहीं कर पाईगा और हम एसपी साहब को स्प्रीट पोस्ट भी किये हैं सामने से लेटर भी दिये हैं मेरे साथ मार प आप ATS के ASP सहाब हैं उचित कारवाई करे ताकि एक बेसहारा लड़की जो शादी करके अपने घर जाती है सुस्राल जाती है ये सोचके कि उसको सपनों का राजकुमार मिलेगा वो राजकुमार तो तब तक ठीक था जब तक कि इनके जीवन में दो भैसूर नाम के सब्द न जो कि गिरिजीला में अस्थापित हैं इसी का फाइदा अपने पद का घुमान पद का दुरृपियों करते हुए इस लरकी के जान के पीछे परे हुए हैं और कहीं न कहीं ये कैसे पद अस्थापित है? इसके कारव सेली पे सवाल खरा होता है परशासन क्या कर रही है, क्य ऐसे लोगों को गिरिस जिला में कैसे इनकी न्युक्ति की गई ये जाच का बिसे होना चाहिए और इस पे जाच होनी चाहिए क्या लगता है कि अगर एस पे साहब आपका ये वीडियो देखेंगे तो कहीं न कहीं आपकी जान की सुरक्षा होगी और सूरज और संतोस जी पे कारवाई होगी क्योंकि वो तो भाई क्या है रीडर है कहा जाता है कि ये एस पे साहब के रीडर है और इसी का फाइदा अपने पद का फाइदा इस मासूम लड़की पे उठाते हैं इसको मानने की कोशिस करते हैं मानने संजे सिंग जी से अनुरोध करती हूँ कि इनकी कारिये पर जो सवाल खरे हो रहे हैं जाच का आदेश दिया जाए ताकि क्या सचाई है हाँ जाच की जाए और जाच करने के बाद उनकी सचाए निकल जाएगी ये साथ साल से लगतार अपने इगरी जिला में पटना में पदस्थापित है और हमेशा बोलते हैं कि हम लोग का कुछ भी नहीं हो पाएगा इसको जो करना है करने दो अपने थक एक दिन खुद को सुसाइट कर लेगे ऐसा कुछ है लेकिन हम ऐसे लड़की नहीं है कि हम खुछ सुसाइट कर लेंगे अगर हमको कुछ होता भी है ना तो इसके पीछे अगर हम उनके घर में रहते हैं अगर हम खुछ से मरने वाली लगी मानिए S.P. सहब को संजय सिंग जिनका नाम है उन से प्रातना है की मेरी जान की रक्षा की जाया और मेरे भैसुर जो है सूरज कुमार असंतोस कुमार उन दोनों पे करवाई की जाए फिलाल से लिए देश्वानी उच में इतना ही एक बेटी चो समाज का आइना होती है उसे बचानी की जिमवारी हमारी और आपकी होती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगी तो शेयर लाइक कमेंट चरूर करें धन्यवाद